Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video is for Capricorn मकर राशि। आप लोग के लिए जून में सारे कार्ड्स पॉजिटिव आए हुए हैं और कोई भी card नेगेटिव आया ही नहीं। काफ़ी अच्छा आपका जून आने वाले समय में आपका जून जो month है वो बहुत अच्छा रहेगा। और यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आप बहुत ही इमोशनल फील करेंगे, इमोशंस में डूबे हुए रहेंगे और आप यहाँ पे दिख रहा है कि आप, अ, जून में अगले आपके जो life पार्टनर हैं उसको बहुत ज़्यादा, अ, अट्रैक्ट करेंगे और आपकी अंदर खूबसूरती जो है, अंदरूनी खूबसूरती और बाहरी खूबसूरती, ये बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग दिख रही है। ये एनर्जी बहुत डोमिनेटिंग है, मतलब आप बहुत खूबसूरत इंसान हैं और आपको अपनी माँ से बहुत प्यार है, माँ से बहुत सपोर्ट मिलता है जून में। या मुझे दिख रहा है कि कोई फीमेल एनर्जी है या कोई माँ समान कोई स्त्री है तो उससे आपको बहुत अच्छा ब्लेसिंग्स और आशीर्वाद मिलेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। नई शुरुआत है, नई बालियाँ जैसे निकलती हैं तो कॉन्फिडेंस रहेगा, इसी कारण कॉन्फिडेंट फील करेंगे। New chapter will begin, beginnings अच्छी हैं life में और कुछ भी नया शुरू करना चाहते हैं तो बिल्कुल शुरू कर सकते हैं अपने life में कुछ भी नया। और कुछ क्रिएटिव काम करना चाहते हैं, क्रिएटिविटी आपके माइंड में बहुत ज़्यादा रहेगी, कुछ नया शुरू करने का मन करेगा, ज़िंदगी को नए तरीके से जीने की कोशिश कर, करेंगे आप लोग। आप इस जून month में स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है। अगर कोई नया कंपटीशन दे रहे हैं, कोई नया कुछ कोर्स करना चाह रहे हैं तो बहुत अच्छा समय है, अप्लाई कर सकते हैं, job के लिए कहीं अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि आप बहुत ही शांत होकर के अपना काम करेंगे, बहुत ही कूल और काम तरीके से, कोई हड़बड़ाहट नहीं रहेगी आपके नेचर में, बिहेवियर में, बहुत ही आराम से और स्मूथली आपके सारे काम हो जाएँगे। और काफ़ी चीज़ों को आप गहन अध्ययन करेंगे, इन्फॉर्मेशन लेना, चीज़ें देखना, पढ़ना, उसके बारे में इन्फॉर्मेशन लेना, आर्टिकल्स न्यूज़पेपर देखना, पढ़ना उनके बारे में और नॉलेज लेना जगह जगह से, ये नेचर है आपका इसमें दिख रहा है। मैच्योरिटी रहेगी life में आपके, नेचर में, मैच्योरिटी जब इंसान में आती है तो सिचुएशन वो अपने आप ही हैंडल कर लेता है। तो ये चीज़ इसमें बहुत प्रोमिनेंट है कि आप हैंडल करेंगे सिचुएशन को, ख़ास तौर से आपके फैमिली मैटर्स में। यहाँ ये मुझे दिख रहा है कि चाहे आप अब्रॉड काम कर रहे हो, कहीं बाहर कहीं जाते हो, कहीं बाहर आपको जाना पड़ रहा हो, किसी, प्रोफेशनली आपको कोई ट्रिप पे जाना हो या कुछ भी, तो आपके जो बच्चे हैं और आपकी जो बीवी है वो दोनों ही आपको बहुत रिस्पेक्ट देंगे।
आपकी marriage life अच्छी है, घर के लोग आपको समझेंगे, they will understand your work, मतलब वो आपको भी समझेंगे, आपके काम को भी समझेंगे, कोई नोकझोंक नहीं है। काफ़ी अच्छा परिवार से भी सपोर्ट दिख रहा है, कॉन्फिडेंस काफ़ी अच्छा दिख रहा है। जैसे कि मैंने बताया है, कोई पिता समान व्यक्ति से आपका काफ़ी अच्छा संपर्क रहेगा, उनसे हेल्प मिलेगी। कोई दोस्त हो सकता है, कोई सीनियर एम्प्लॉय जो दोस्त की तरह कई बार हमें मिल जाते हैं ज़िंदगी में, तो उनसे अच्छा दिख रहा है, या कोई पिता समान कोई व्यक्ति है तो। और काफ़ी मेहनती हैं आप लोग और मेहनत का फल आपको मिलेगा। आप लोग आदत में रहते हैं कि बहुत मेहनत करो और अच्छे से पालो। कोई जना आपको इस वक्त हिला नहीं पाएगा June के month में। जो पाना चाहेंगे, जो अचीव करना चाहेंगे, वो आपको ज़रूर से मिलेगा। और आपके अंदर सेल्फ डिटर्मिनेशन की फीलिंग है, ब्रेवनेस रहेगी, बहादुर रहेंगे। और आपका यहाँ भी मैसेज आ रहा है कि वेडिंग से रिलेटेड मैसेज है, पार्टी इवेंट्स में या शादी समारोह में आप जा सकते हैं। आपके लिए हो सकता है शादी के लिए बातचीत चले या प्रपोजल्स हो सकता है आए। हैप्पी मोमेंट्स हैं, खुशियों भरा आसपास खुशी रहेगी, माहौल अच्छा रहेगा। और आप काफ़ी अपने यंग वुमेन का card आया हुआ है, that means कि आप किसी यंग लेडी को बहुत प्रेफरेंस देंगे उसको, और काफ़ी मतलब होता है ना, तो उसको वैल्यू करना, और वो भी आपको काफ़ी वैल्यू करती है। और यंग कोई फीमेल एनर्जी है जिससे काफ़ी अच्छा सपोर्ट दिख रहा है, वो एज अ फ्रेंड की तरह है आपकी। और उस एक जैसे होता है ना, कभी-कभी फ्रेंड की तरह कई लोग हमें दिख मिल जाते हैं, तो वो चीज़ यहाँ पे दिख रही है कि दोस्त अच्छे मिलेंगे आपको, कोई एक ही है लेकिन अच्छी फ्रेंडशिप दिख रही है आपकी किसी के साथ। नेक्स्ट इससे मैसेज है कि आप आ, आ, एक ऑफिशियल कॉन्फिडेंट पर्सन है। जैसे कि मैंने बताया अगेन वही है कि मैच्योरिटी रहेगी June के month में। एंजल्स मैसेज कर रहे हैं कि इस वक्त कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा, लोग रेस्पेक्ट करेंगे आपको, वैल्यू करेंगे। और अगेन बच्चों के साथ एंजॉय करना, फैमिली मेम्बर्स के साथ एंजॉय करना आपको अच्छा लगता है। आप उनके लिए बहुत ज़्यादा कमाने की कोशिश करेंगे कि इनकम हमारी बहुत अच्छे से बढ़ जाए तो मैं अपने फैमिली मेम्बर्स को अच्छे से देख लूँ। और बहुत दिनों से आप मेहनत भी कर रहे हैं June month में, आप कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे हैं कहीं अच्छी एक नौकरी बढ़िया वाली मिल जाए या कुछ ऐसा पैसा खूब सारा आ जाए कि मेहनत करके कैसे भी करके बहुत जद्दोजहद कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं बहुत ज़्यादा अच्छी नौकरी या इनकम के लिए स्रोत कहीं खुल जाए, कुछ हो जाए। तो मैं आपको यहाँ बता दूँ, एकदम से आपको ऑफ़र आएगा, एकदम से इनकम के स्रोत खुलेंगे, some unexpected income is there, एकदम से आपके पास वेल्थ आ जाएगी। अभी किस रूप में आएगी, हो सकता है कि किसी एंसेस्टर्स की प्रॉपर्टी हो या कोई प्रॉपर्टी की कोई बात हो, हो जाए, या आपको कहीं से एकदम से धन आ जाए, या एकदम से आपके साथ कुछ ऐसा सडन हो जाएगा कि एकदम से वेल्थ आ जाएगी आपके पास। और लेकिन आएगी। यहाँ पे ये मैसेज आ रहा है, अपॉर्चुनिटीज़ हैं, खुशियाँ हैं, अच्छा समय है। June में आपका समय बहुत अच्छा है, इसको गवाइएगा नहीं क्योंकि all the cards are positive. मैं अगेन ये बात कह रही हूँ, इस मौके को गवाइए नहीं, ये मौका बहुत अच्छा है। इसमें कोई नेगेटिव card आपका आया ही नहीं था। जब मैं reading में कार्ड्स जब फेंट रही थी तो इंग्लिश वाले उसमें देख लीजिएगा वीडियो में, जब मैं कर रही थी तो कोई card नेगेटिव नहीं आया है। मैच्योरिटी का अगेन card यहाँ पे मैसेज आ रहा है कि अगेन कॉन्फिडेंस बहुत हाई रहेगा, डिसीजन पावर अच्छी रहेगी, डिसाइड कर पाएंगे एकदम से क्या करना है क्या नहीं करना है। कई बार कई बार आ, लोगों का डिसीजन जो है वो गलत हो जाता है। तो अगर बिजनेसमैन है तो बहुत अच्छा समय है, कहीं एम्प्लॉय है तो हो सकता है कि इंक्रीमेंट हो जाए और आपकी मेहनत जो है वो रिज़ल्ट दे आपको, अच्छा एक रिज़ल्ट आपको मिलेगा। यहाँ पे लकी होने के दो कार्ड्स आपके यहाँ पे आए थे कि लकी है ये समय, बहुत लकी month है, खोइएगा नहीं इस मौके को। मैं अगेन कह रही हूँ, बार बार कह रही हूँ। और यहाँ मुझे दिख रहा है कि आप अपने पत्नी या अपने life पार्टनर के साथ उसकी उसकी काफ़ी मदद करेंगे, छोटी छोटी चीज़ों का उसका ध्यान रखेंगे। जैसे होता है ना किचन में मदद करा दी या कहीं पे हमने मदद करा दी, तो ये चीज़ रहेगी कि आ, उसको अच्छा लगेगा आपके life पार्टनर को, आपके love मेट सोलमेट जो कोई भी होंगे तो उनके साथ आप टाइम स्पेंड, अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे। और एंजल्स मैसेज कर रहे हैं कि समय लकी है, नो डाउट, अगेन लकी का ही card है, लेकिन इमोशंस में डूबे हुए रहेंगे। और कुछ रेयर अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अगेन यहाँ पे मैसेज आ रहा है जो हो सकता है कि आपको कहीं अब्रॉड जाना पड़े, तो वहाँ जा कर के आपका अच्छा समय बीतेगा। वहाँ जाइए, कोई कोई ऐसी जगह है जहाँ आप जाने वाले हैं बाहर कहीं, और वहाँ से आ, कुछ जैसे होता है ना पॉजिटिव वाइब्स जो वहाँ की उस प्लेस की होती हैं, तो यूनिवर्स आपको खुद ही भेजेगी वहाँ पे उस जगह पे। ये जो यूनिवर्स है, जो एंजल्स हैं, ये खुद ही आपको वहाँ भेजेंगे और आपको जाना ही पड़ेगा चाहे जो हो जाए, क्योंकि यहाँ पे ट्रिप का आया हुआ है, जर्नी का आया हुआ है। और आपका यहाँ दिख रहा है कि वहाँ जाके आपको लक आपका अच्छा होगा, या तो उस प्लेस पे जाके कोई आपकी ब्लेसिंग्स आपको मिलेंगी, या कोई रिलीजियस प्लेस पे जाएंगे तो शायद कुछ ऐसी पॉजिटिव वाइब्स आपको लगेंगी। तो वो चीज़ कहीं ना कहीं जो चीज़ें काम रुकती हैं या कुछ ऐसा हो जाता है तो वहाँ से वो चीज़ ओपन हो जाएगी। जो जैसे होता है ना ज़िंदगी में ब्लॉकेजेस हो जाते हैं, काम रुकता बहुत है, तो अगर ऐसा कहीं कुछ हो रहा है और ट्रिप पे जाना है तो जाइए, बिल्कुल जाइए। यूनिवर्स खुद भेजेगी आपको उस जगह पे, कहीं अब्रॉड या कोई ट्रिप पे या छो, छोटी सी जर्नी पे आपका जाने जाना होगा, प्रोग्राम आपका बनेगा।
यहाँ मैं बता दूँ कि कुछ लोग ऐसे हैं जो कि चालाकी खेल सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा कि आप खुद चालाक बन जाइए, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आप काफ़ी चालाकी से काम करेंगे, अगले दिन को मौका नहीं लग पाएगा कि वो आपको कोई कुछ हार्म करे या नुकसान करे। तो कहीं ना कहीं चालाकी खेलिएगा, लेकिन देख लीजिएगा कि वो आपका स्टेप जो है, जो आपका कदम है वो ठीक है कि नहीं, जो एक्टिविटी है वो ठीक है कि नहीं, नेगेटिव वे में तो नहीं जा रही है। क्लेवरनेस का card आया है आपका, काफ़ी क्लेवरनेस के साथ आप काम करेंगे, no doubt. So I think message is very clear. और June का month बहुत बहुत ये कभी कभार ऐसा होता है कि क्योंकि अभी तक जो मैंने reading करी है वृषभ वाले यानी कि टॉरस का all the cards are positive, और सेकंड जो अभी मैं रीड कर रही हूँ Capricorn का सेकंड ऐसी राशि है जिसका सारे कार्ड्स पॉजिटिव आए हैं अभी तक। इसको गवाइएगा नहीं, मौके का फ़ायदा उठाइए और यूनिवर्स को thank you कहिए कि वो आपको इस तरह के मौके दे रही है। तो I think the message is very very clear from the Divine Energies. Thank you so much, thank you so much.